तो सी पहले तो दो ग्रुप ही देना चाहिए। दो ग्रुप देने में एक, एक फ़ायदा क्या होता है, अपने को ये नहीं पता ना कि कौन सा पेपर सिंपल आएगा कौन सा टफ आएगा। जैसे अभी अपनी एग्जाम में छः एग्जाम होगी, ओके, अब छः में से कोई भी पेपर एकदम टफ आ सकता है, कोई भी एकदम सिंपल आ सकता है, लेकिन पता नहीं। जैसे अपने ग्रुप वन की तरह एकदम पूरे पैशनेट हो गए, ग्रुप वन मेरा प्यारा है, ग्रुप वन मेरा दुलारा है, वही मैंने, लेकिन ग्रुप वन के पेपर टफ आ गए तो, और पता लगा ग्रुप टू में कॉस्टिंग वगैरह एफएम के एकदम सिंपल पपलू क्वेश्चंस आ रहे हैं, लोग साठ साठ सत्तर ला रहे हैं, ऐसा हुआ है कई बार। लेकिन अपने ग्रुप टू को छोड़ के ग्रुप वन की तरह एकदम लॉयल हो गए थे, लेकिन ग्रुप वन धोखा देके चला गया, क्योंकि किसी एक लेवल के बाद तो ग्रुप वन को कितना स्ट्रॉन्ग करेगा, अगर पेपर टफ आएगा तो अटक ही जाएगा ना। और ग्रुप टू में अगर तेरे को वीक लग रहा है लेकिन पेपर सिंपल आ गए तो, और पेपर कहाँ कैसा आएगा पता नहीं, लेकिन इतनी बात पक्की है एक आध पेपर तो फाड़ू आएगा और एक आध पेपर तो एकदम बोनस होगा कि मतलब उसमें अगर थोड़ा बहुत भी बेसिक पढ़ाई किया ना सत्तर अस्सी मार्क आ सकता है, ऐसा होता है, एक आध पेपर आता ही ऐसा। वो बोलते हैं ना, हम लोग क्रिकेट मैच खेलते हैं ना तो अपने क्या है छः बॉल का ओवर होता है ना क्रिकेट में ओवर, तो छः बॉल में से दो तीन बॉल में तो बीट हो जाएगा, लेकिन एक आध बॉल तो ऐसा आएगा जिसमें तो सिक्सर घुमा सकता है। तो अपने को सिक्सर मारने का वेट करना है और सिक्सर मारने का चांस मिलेगा, छः पेपर देगा ना, मतलब तू छः बॉल खेल रहा है, एक बॉल तो इंस्टीट्यूट लाइट फेंकेगी और वो अगर हल्की फुल्की बॉल में तेरा सिक्सर लग गया, जैसे मान लो वो कॉस्टिंग का ही पेपर क्यों ना हो, जबकि कॉस्टिंग में लोग घबराते हैं, लेकिन क्या पता कॉस्टिंग का सेम टू सेम सम आ गया पुराने पेपर में से, स्टडी मटेरियल में से, ऐसे ही मस्त में सिक्सर लग गया तो पॉसिबल है ना। लेकिन अगर तुम लोग तीन ही बॉल खेलोगे, तीन बॉल मतलब तीन एग्जाम दोगे, तो बाद में उसमें भी बीट हो गए तो खत्म। तो दो ग्रुप देना ही समझदारी होती है। और सी अभी तुम लोग ये बोलोगे सर आपकी बात सही है, पढ़ाई तो होना चाहिए ना, मेरा पढ़ाई बहुत वीक है, मैं दो तीन टाइम से एग्जाम दिया हूँ, हर टाइम दो ग्रुप देता हूँ फेल हो जाता हूँ। सी तू इसलिए फेल नहीं हुआ क्योंकि तूने दो दो ग्रुप दिया था, तूने उतनी मेहनत नहीं की थी, उतनी मेहनत से अपनी प्रॉब्लम क्या है वो आइडेंटिफाई करो ना। अपनी प्रॉब्लम कुछ और है, सॉल्यूशन कुछ और निकालोगे तो गलत हो जाएगा। कितनी बार क्या होता है अपनी प्रॉब्लम कुछ और होती है, हम लोग सॉल्यूशन कुछ और निकालते हैं। अपनी फेल होने का मेन कारण क्या होता है, हम लोग ने पूरी शिद्दत से पूरी जान डाल के भयंकर हार्डवर्क नहीं डाला होता है, उसलिए फेल हुए। इसलिए नहीं फेल हुए कि दोनों ग्रुप दिया था। हाँ ठीक है, कोई बोल सकता है सर दो ग्रुप देने के लिए उतना हार्डवर्क का टाइम नहीं मिल पाता ना। अरे टाइम तो एक ग्रुप में भी नहीं मिलेगा, जिस दिन एक ग्रुप का सोचोगे ना तो साइकोलॉजिकली अपने और ढीले पड़ जाएंगे। अरे जितना दो ग्रुप में प्रेशर आता है ना उतना तुमको लगता है एक ग्रुप में नहीं आएगा, वो लगता है तेरे को, लेकिन क्या है एक ग्रुप होता है साइकोलॉजी तीन ही पेपर थे, हम लोग आराम से रिलैक्स बैठे रहते हैं आराम से। जैसे ग्रुप वन कोई दे रहा है, कभी अकाउंट्स कर रहा है, टैक्स कर रहा है, लॉ कर रहा है, बस धीरे धीरे आराम से अपनी स्पीड पे कर रहा है और अपना स्पीड भी कम हो जाता है, टेंशन कम, तो पढ़ाई कम ही होती है। लेकिन वही अगर सिर पे छः ग्रुप का प्रेशर है तो प्रेशर के मारे अपनी पढ़ाई ज़्यादा होती है। तो सी ये कोई रीज़न नहीं कि छः ग्रुप रहेगा तो प्रेशर ज़्यादा रहेगा, पढ़ाई नहीं। अरे उल्टे का प्रेशर में ही पढ़ाई होती है। अरे प्रेशर में पढ़ाई होती है उसका प्रूफ क्या है, तभी तो तुम उसको लास्ट में जागते हो, नहीं तो, तो सब लोग क्या एक साल पहले से पढ़ ले हुए, फाउंडेशन तो पहले ही क्लियर हो गया होगा किसी का, है ना। और कितने लोग ने तो दो तीन अटेम्प्ट दिया, बहुत ज़्यादा पढ़ाई हो जाना चाहिए था। तो ऐसा नहीं होता है, टाइम लास्ट में उतना ही कम लगता है अपने को, चाहे तो एक ग्रुप दे के दो ग्रुप दे। हाँ, किसको एक ग्रुप देना चाहिए वो भी बताऊंगा मैं, लेकिन नॉर्मल बच्चे को तो अभी दो ग्रुप का ही सोचना चाहिए, है ना, क्योंकि दो ग्रुप रहेगा तो तेरा डिसिप्लिन बढ़ेगा, हार्डवर्क बढ़ेगा, अपने आप तो पास हो जाएगा। हाँ ठीक है, अब कोई स्टूडेंट ऐसा बोले मैं एक ग्रुप में एकदम ब्लैंक हूँ, जैसे कोई स्टूडेंट ग्रुप टू का ना तो मैंने क्लासेस किया है ना कुछ किया है, एकदम ही ब्लैंक हूँ, तो ठीक है ऐसे बच्चे को मैं बोल दूंगा चल एक ग्रुप दे दे, क्योंकि तूने ग्रुप टू में ना तो एफ एम है, कॉस्टिंग है, वो सब का कोई कोचिंग नहीं लिया है, कोचिंग लिया ही नहीं, कभी टच भी नहीं किया, अचानक सीए देने का मूड आया है तो ग्रुप वन को छुआ है तो अलग बात है, देन इट इज़ ओके. तो ऐसे स्टूडेंट को बोलूँगा चल ग्रुप वन दे दे, उसको भी मैं क्या बोलूँगा फॉर्म तो दोनों ग्रुप का भर, तूने ग्रुप टू को ज़िंदगी में टच भी नहीं किया होगा, फॉर्म तो भर दोनों ग्रुप का। फॉर्म भरने में ठीक है थोड़े पैसे जाते हैं, दो ग्रुप की फीस ज़्यादा होती है, लेकिन क्या एक ग्रुप ख़त्म होने का तू घर पे खाली बैठे रहेगा ना, तो खाली बैठने से ज़्यादा एग्जाम दे क्या, और हर एग्जाम में एक एक छुट्टी होती है तो जाके थोड़ा बहुत लिख के आ जाओ ना यार, खाली उसमें पैसा लगे या दो ग्रुप का फीस करे, इतना पैसा भी करे, इतना कोई इतना करोड़ों का खर्चा थोड़ी हो रहा है यार। तो सी अगर कोई एकदम एक ग्रुप में एकदम ब्लैंक भी है ना, जैसे सेकंड ग्रुप में यूजुअली स्टूडेंट का क्या ग्रुप वन फेवरेट होता है, मैंने नोटिस किया है CA inter में, तो अगर ग्रुप टू को एकदम तू जीरो भी है मत देना, बस तू उसकी पढ़ाई मत कर, लेकिन फॉर्म भर के एग्जाम में तो बैठ के आ, यू नेवर नो, क्योंकि ग्रुप वन से फ्री हो गया, बाद में तो खाली बैठा है, जो एग्जाम में टाइम मिला जो पढ़ पढ़ के कैसे थे पेपर तो लिख के आ, क्या हो जाएगा, फेल होगा, कम से कम एक्सपीरियंस तो मिलेगा ना, एक्सपीरियंस भी तो काम आता है ना यार। मतलब फॉर्म तो दोनों ग्रुप का ही भरना है। हाँ अगर कोई ठान ही लिया नहीं मेरे को पैसे खर्चे नहीं कहा तो तेरी मर्जी, उसका मेरे पास सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि पैसे तो तुमको ही खर्च करने पड़ेंगे ना, अगर उसका तू सोच रहा है तो अलग बात है, बाकी अगर पैसे वैसे का सोचता है इसमें कौन सा बड़ा फीस है यार, ठीक है दोनों ग्रुप का फॉर्म तो भरना ही चाहिए, ओके, बाद में भले एक ग्रुप का पढ़ाई करना। और ये तो कैसे लोग की बात की जिन लोग का सेकेंड ग्रुप को मतलब एक ग्रुप को टच भी नहीं किया, एकदम ब्लैंक है तो, लेकिन जो लोग भी है ना फिफ्टी फिफ्टी परसेंट स्टेज पे ना, ग्रुप वन भी हुआ है, ग्रुप टू भी, सबका क्लासेस वासेस तो किया है, पढ़ाई वढ़ाई ठीक ठाक हुई है, लेकिन कोई भी सब्जेक्ट ख़त्म नहीं हुआ है, तो उन लोग को दोनों ग्रुप के लिए जी जान से मेहनत करना चाहिए।
स्पेशली किसी ने पहले अटेम्प्ट दे दिया है तो भाई तू पहले पढ़ा है, भूल मत, अभी तू जी जान से दोनों ग्रुप के पीछे जा। हाँ ठीक है तुम बोलोगे नहीं लेकिन सर मेरे हर सब्जेक्ट आधे अधूरे आधे अधूरे है, लेकिन मेरे को मतलब कोई भी सब्जेक्ट पूरा नहीं हुआ है और मेरे को कॉन्फिडेंस भी नहीं है, मेरे को डर लग रहा है मैं ना यहाँ का रहूँगा ना वहाँ का रहूँगा। ठीक है मैं समझता हूँ, उसके लिए सॉल्यूशन क्या है, एटलीस्ट है ना 10-15 मार्च तक, 10-15 मार्च तक है ना दोनों ग्रुप की तैयारी करो। और जब मार्च में 10-15 मार्च आ गई ना, उस वक्त लगा कि नहीं मेरी हालत एकदम खराब है, सर की बातों में आके मैं दो ग्रुप का तैयार तो कर रहा हूँ लेकिन मैं फंसने वाला हूँ, उस वक्त तू एक ग्रुप पे आ जा, लेकिन उस वक्त तब तक तू मौका लो ले। अरे थोड़ा तो रिस्क लेना पड़ता है लाइफ में, हंसी अंधाधुन रिस्क नहीं लेते, but you have to take calculated risk. और कैलकुलेटेड रिस्क का मतलब क्या है, कैलकुलेशन करके वर्स्ट केस में क्या हो जाएगा। जैसे वर्स्ट केस में क्या होगा, तू दोनों ग्रुप की जोश में तैयारी कर रहा है और तेरे को लग रहा है मार्च का महीना चालू हो गया, मतलब समझना 12-15 मार्च आ गई, लग रहा है यार मैं तो इधर का भी नहीं, मेरे सब सब्जेक्ट टूटे फूटे पड़े, एकदम हालत गंदी है, सर की बातों में आ गया। अरे उस वक्त भी तू एक ग्रुप में स्विच हो गया ना, यू आर सेफ। रिस्क ऐसा लो कि मतलब एकदम बुरे टाइम भी आ जाए तो अपने आप को संभाल सके, इसको बोलते हैं कैलकुलेटेड रिस्क। ओके हाँ चलो एग्जाम के खाली 10 दिन बचे और मैं बोला दोनों ग्रुप ट्राई मारना, ये मैं अंधाधुंध रिस्क लेने को बोल रहा हूँ। फिर तो वाले बिल्डिंग से कूद जाना, रिस्क लेना पड़ता है, अरे वो कूद जाएगा मर जाएगा भाई, वैसा रिस्क है। लेकिन मैं तुमको रिस्क लेने को बोल रहा हूँ वो कैलकुलेटेड रिस्क है, और रिस्क है तो ही रिवॉर्ड है ना यार, और रिस्क है तो इश्क है। स्कैम 92 देखा है सब लोग ने, तो रिस्क तो लेना ही पड़ेगा और कैलकुलेटेड रिस्क है। और मैं जिस टाइप का रिस्क बोल रहा हूँ उसमें क्या करवा रहा हूँ, दोनों ग्रुप की जी जान से मेहनत करके पढ़ाई करो, एटलीस्ट तुम लोग 15 मार्च नहीं तो 10 मार्च तक तो एक टाइम दो। तकरीबन तुम्हारे पास एक महीना, एक महीने में तू दुनिया इधर की उधर कर सकता है। और अगर तुझे लगा यार मेरा दोनों ग्रुप थोड़ा कंट्रोल में आ रहा है, पूरा तो नहीं हुआ, थोड़ा मुझे कंट्रोल में लग रहा है, तो फिर तू दोनों ग्रुप में रहे। फिर भी तेरे को थोड़ा बहुत डर लग रहा है ना, ग्रुप 1 को ज़्यादा प्रेफरेंस दे, ग्रुप 2 को कम दे, या वाइस वर्सा, मतलब तू दोनों ग्रुप को संभाल के रख। लेकिन अगर तुझे 10-15 मार्च को लग रहा है नहीं नहीं भाई मैं तो हर जगह से टूटा, सब में मेरे 2-2 3-3 चैप्टर हुए, सब बाकी है, हाँ तब तू एक ग्रुप पे आ जाना, बस तब कर। So I am not just asking you to take a blind risk, we are taking a calculated risk. और करना ही चाहिए। और तुम लोग, तुम लोग अपना रोना धोना मेरे सामने गाओगे ना, सर ये टाइम कम है, ये है वो, मैं अपनी स्टोरी बताऊंगा ना तुम लोग को विश्वास भी नहीं होगा। मेरा CA inter कैसा था मैं मई 96 में CA inter दिया था, मेरे को फाइनल में रैंक आया था, लेकिन इंटर में कैसे बुरी तरह से पास हुआ था। देखो मई 96 एग्जाम मेरी टी वाई बी कॉम के जस्ट बाद थी, बी कॉम फाइनल ईयर की एग्जाम में ना 29 अप्रैल को ख़त्म हुई थी, 29 अप्रैल को, हाँ। और उसके बाद सेकेंड मई को CA inter का एग्जाम चालू हुआ था, और मेरे टाइम भी इलेक्शन था, और इलेक्शन के कारण सेकेंड मई का एग्जाम पोस्टपोन हो गया, नाइन्थ में हो गया।
रियल स्टोरी है। ओके, तो सेकेंड मई से नाइन्थ में अच्छा लगा, लेकिन फिर भी गैप कितना था, ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल तक तो मैं टी वाई बी कॉम में बिजी था, बी कॉम की पढ़ाई में। फिर ट्वेंटी नाइन अप्रैल से नाइन्थ में कितना गैप है, थोड़े बहुत दिन का गैप था, फिर भी मुझे ना दोनों ग्रुप ही देना था। मेरे सब दोस्तों ने क्या मई अटेम्प्ट स्किप करके नवंबर में दिया, तो बोले अभी इतने टाइम में back to back exam possible ही नहीं है। मेजोरिटी लोग ने छोड़ दिया, कितनों ने एक दिया, लेकिन मैंने दोनों ग्रुप का डेयरिंग किया, क्योंकि मेरा क्या था उनमें यार ख़त्म करना यार, ज़िंदगी भर यही थोड़ी करते रहूँगा, सीए खत्म हो तो लाइफ आगे बढ़े ना यार, अभी मई में स्किप कर दूंगा, नवंबर आएगा यार, बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा, तो मुझे तो बेचैनी होती थी, नहीं मैं तो दोनों ही दूंगा। और मैंने प्लान किया ऐसे, मतलब कहीं से भी मतलब कुछ तो सिक्योर हो जाए, बहुत शॉर्टकट में पढ़ाई की थी। जैसे लॉ हम लोग के टाइम था ना, वो टाइम क्या था, कंपनी लॉ था, उसके अदर लॉ में क्या था मैं bonus act, provident fund act, cooperative society, ऐसे कुछ थोड़े एक्ट थे, तो मैंने अदर लॉ ही किया, कंपनी लॉ पूरा ऑप्शन। उसमें क्या पढ़ा था, doctrine of indoor management, doctrine of constructive management, registration charges. Literally कसम से ये तीन क्वेश्चन आज भी याद है, यही तीन चीज की थी कंपनी लॉ में, और बाकी सब अदर लॉ ही किया था, उतना ही करके गया था। डॉट चालीस टोटल क्या था मालूम मेरा, ग्रुप वन में 151, ग्रुप टू में 149। कभी सोचोगे अरे 150 पासिंग है, तुम लोग को भी छः एग्जाम है, हम लोग के टाइम भी छः एग्जाम थी, और एक ग्रुप में तीन पेपर, दूसरे में तीन पेपर, 150 150 पासिंग है। लेकिन नसीब देखो इधर 151 था और उसमें भी एक लॉ में 40 था, वो लॉ का 40 का 39 होता ना, वो तो गया, और 151 भी 150 हो जाता, और इधर 149 को सपोर्ट करने के लिए एक मार्क भी नहीं मिल पाता। 151 149 टोटल डॉट तीन सौ डॉट फिफ्टी परसेंट, एक मार्क का सेट ऑफ से पास हुआ था। अब तुम लोग बोले सर आपकी बात अलग है, अरे मेरी बात अलग, मेरी बात आज अलग हो सकती है। आज मैं सर बन के घूम रहा, 25 साल का एक्सपीरियंस, लेकिन मैं किस्सा तो पुराना बता रहा हूँ, तब तो तुम्हारे ऐसा बच्चा ही था। ये क्या माइंडसेट होता, अपनी थिंकिंग होती, मेरी थिंकिंग अलग थी ना, मेरे दोस्तों की थिंकिंग थी अरे पागल है अभी तो होगा ही नहीं, शांति से बाद में देंगे। और मैंने क्या सोचा क्या हो जाएगा, फेल ही होऊंगा ना, दो अगर मैंने एग्जाम नहीं दी तो तो फेल हुई, एडवांस में रिजल्ट आ गया, एग्जाम दिया ही नहीं फेल है, फिर तो नवंबर में आना ही था, दे के फेल हुआ तो एटलीस्ट एक चांस तो है शायद पास हो जाऊंगा, और हुआ मैं तो हुआ। और ट्रस्ट मी मेरे टाइम में ना मेरे को अकाउंट्स में कॉन्फिडेंस था, अकाउंट्स में 67 भी है क्योंकि मैंने अपने दोस्तों को बहुत अकाउंट्स पढ़ाया था, लेकिन बाकी सब्जेक्ट में तो मेरी हालत ख़राब ही थी यार, कैसे तैसे शॉर्टकट मार के किया था। कॉस्टिंग का पेपर ऐसा गंदा किया था, first question break even point का था, सॉल्व कर रहा हूँ काट रहा हूँ, दूसरा सॉल्व कर रहा हूँ काट रहा हूँ, काट काट, स्टार्टिंग के तीन आंसर शीट के तीन पेज ही काट दिए, फिर बाद में हुआ ही नहीं, छोड़ दिया मैंने। बाद में ओवरहेड्स का क्वेश्चन किया, वो सिंपल था नसीब से, उधर भी कट टू कुछ फोर्टी जितने मार्क्स आए थे।
डॉट फिफ्टी परसेंट आया था तब जाके पास हुआ था। और इतने बुरे टाइम में किया ना, तुम लोग के पास भाई फेब का आधा महीना है, मार्च है, अप्रैल है, टाइम है। मैं ये नहीं बोल रहा बहुत ज़्यादा टाइम है, इतना कम टाइम भी नहीं है कि जो तुम लोग ऐसे हाथ दो हाथ ऊपर करके बैठ जाओ। दो ग्रुप का चांस लेना चाहिए, एक्सेप्ट हाँ ठीक है कोई स्टूडेंट एकदम ब्लैंक है ना तो उसको मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन जो बेचारे क्लास क्लास करके पढ़ पढ़ा के एक लेवल तक पहुँचे हैं, तो जस्ट बिकॉज तू घबरा गया है मत घबरा, डरना तो नहीं है तेरे को, हिम्मत तो रखनी पड़ेगी, डर तो लगने ही वाला है। तेरा सब सब्जेक्ट भी पढ़ के हो गया ना तो भी अनसर्टेनिटी एंग्जाइटी का डर तो आएगा ही। डर का सॉल्यूशन कुछ भी नहीं है, वो तो you have to wait and watch, patience रखना पड़ेगा। लेकिन अगर तुम्हारा प्रिपरेशन थोड़ा मिडवे है ना तो एक बार एटलीस्ट तुम लोग दस पंद्रह मार्क्स तक तो ट्राई दो दोनों ग्रुप का, और बाद में लगा मेरी हालत खराब है तो छोड़ देना, बाद में आ जाना एक ग्रुप पे। और उसमें भी बोल रहा फॉर्म तो दोनों ग्रुप का भरना है। तो ये जो मैंने बात बोली इसको सीरियस से सुनना, ये तो मैं तो दो ग्रुप के फेवर में ही रहता हूँ। ठीक है, अभी अपने क्या ऐसे वक्त पे मिले ना कि अभी एग्ज़ाम को दो ढाई महीना बचा है तो मैं ज़्यादा दो ग्रुप का फोर्स भी नहीं कर सकता। इससे मैंने थोड़ा दो सिचुएशन बता के बताया था, नहीं तो एक महीना पहले कोई मिला होता ना दो ग्रुप ही देने का चुपचाप, समझा ना, दो ग्रुप ही देना पड़ेगा, ऐसा होता। लेकिन क्या अभी थोड़ा टर्म कम टाइम है तो जिन लोगों का प्रिपरेशन एकदम जीरो है तो उसको मैं फोर्स नहीं करूँगा, लेकिन जो मिडवे में लोग हैं उन लोग एटलीस्ट ट्राई करो ना थोड़ा टाइम तक, नहीं हुआ तो एक ग्रुप पे आ जाना। और एक और टाइप के स्टूडेंट हो उन लोगों का प्रिपरेशन अच्छा खासा हुआ है, उन लोग ने एक बार सब कुछ ख़त्म कर दिया, मतलब उन लोग रिवीजन स्टेज पे आ चुके हैं। प्लीज़ तुम लोग रैंक का सपना रखो, रैंक लाना ही एक अलग ही फीलिंग है। मेरे को इंटर में तो फीलिंग नहीं मिली थी, मर मर के पास हुआ था, फाइनल में जो फीलिंग आई थी ना, आज तो वो फीलिंग अमर हो गई है। रैंक की फीलिंग जोरदार होती है। तो ये ऐसे लोग के लिए बोल रहा हूँ जिन लोगों का प्रिपरेशन अच्छा खासा हो चुका है, एक लेवल आगे हो चुका है ना, तो रैंक का सोच, और रैंक किसी को भी आ सकता है। कोई बोले अरे पास हो जाऊँ तो भी बहुत है, अरे जब तक नहीं आएगा तब तक तू ऐसा ही समझेगा, लेकिन आने के बाद लगे यार रैंक आ सकता है यार। मेरे को कितने पुराने स्टूडेंट ने बोला सर मैं तो रैंक जिंदगी में सोचा भी नहीं था, आ गया मेरे को, सर मुझे आ सकता तो किसी को भी आ सकता है। ऐसा एक अदिति नाम की लड़की ने मेरे को बोला था सी एस के बैच में, सर अगर मुझे आ सकता तो किसी को भी आ सकता है, तो ऐसा उसका वर्ड था। तो और एक वत्सल करके लड़का था, उसने भी सेम चीज बोला था, सर रैंक आ सकता है, आप जब बोलते थे बड़ी बात लगी, लेकिन इट इज़ पॉसिबल। और एक चीज़ अपने इंस्टीट्यूट के कोर्स में क्या है, डिफाइंड बाउंड्री उसके बाहर से थोड़ी आएगा, ठीक है, लेकिन अपने वो बाउंड्री भी पूरी ख़त्म नहीं कर पाते उधर ही, लेकिन क्यों नहीं हो पाता, हार्डवर्क की कमी है ना, हार्डवर्क डाल हो जाएगा। सिर्फ तुमको श्योर शॉट पास होना है ना, तुम्हारा पूरे दिन में शेड्यूल क्या होना चाहिए, पाँच घंटे की नींद, थोड़ा बहुत खाना, जिससे तू अपने आप को जिंदा रख सके।
अपने आप को जिंदा रखने के लिए क्या जरूरी है? थोड़ी नींद, थोड़ी, हाँ ज़्यादा नहीं, और थोड़ा खाना, बाकी पूरा टाइम पढ़ाई कर, कोई पागल नहीं हो जाएगा। लोग बोलते हैं ज़्यादा पढ़ाएंगे रे पागल हो जाए, थोड़ा फ्रेश होना पड़ता, ये होना, अरे कुछ नहीं होता। ज़्यादा पढ़ के पागल होते हैं ना, ये खबर मार्केट में कौन फैलाता है? नहीं पढ़ने वाले। मार्केट में ना नहीं पढ़ने वाले हज़ारों है, पढ़ने वाले थोड़े लोग ही है। और जो हज़ारों लोग हैं ना, ये खबर वायरल कर देते, ये ज़्यादा पढ़ेगा पागल होगा, ये होगा वो होगा, ब्रेक लेना चाहिए, सर लोग तो क्या बोलते रहते बोलते रहते हैं। ऐसी बात है ना ज़्यादा पॉजिटिव लोगों तक। क्यों? क्योंकि मार्केट में मेजोरिटी तो नहीं पढ़ने वालों की है और वो चीज़ जल्दी वायरल हो जाती है। कुछ नहीं होता, ज़्यादा पढ़ेगा तो ही पास होगा, पढ़ना ही पड़ेगा। और सी कोई बोले पाँच पाँच घंटे की नींद में तकलीफ हो जाती है, आठ घंटा सोना चाहिए, अरे ये सब है ना नॉर्मल जीवन में सूट होता है। अभी हम लोग नॉर्मल जीवन नहीं, कोई मिशन पे है। वो बोलते हैं ना everything is fair in love and war, ये लव नहीं है वॉर है। और एक तरह से लव भी है अपना कि मेरे को पास होना है, और वॉर भी है इंस्टीट्यूट से अपनी, तो एवरीथिंग इज फेयर। पाँच घंटा सो कुछ नहीं होगा। अगर तू सोच लेगा ना नहीं ज़्यादा नहीं सोऊंगा तकलीफ हो जाएगी, तो तकलीफ होने वाले। ये अपने it's all in the mind. तू सोच कुछ नहीं होगा मैं पढ़ूंगा, हाँ ठीक है, इमीडिएटली तुम लोग पाँच पाँच चार चार घंटा ऐसा सो के करोगे ना, स्टार्टिंग में बहुत भयंकर तकलीफ होगी, लेकिन अपनी बॉडी ऐसी है ना दस पंद्रह दिन में सब अडेप्ट कर लेती है। लेकिन you have to give time to your body, it will get adapted to a rigorous system. लेकिन क्या है एक दो दिन में अरे पाँच घंटा सो के देख लिया, मेरा कुछ प्रोडक्टिविटी एफिशिएंसी निकल, आउटपुट ही नहीं निकलता है, नहीं नहीं मैं तो पूरा सो के पढ़ूंगा। अरे एक दो दिन में छोड़ दिया कैसे होगा? आज कोई नया नया जिम भी ज्वाइन करता है, पहले दिन में थोड़ी सलमान खान बन जाएगा। स्टार्टिंग में तो उसको ले जिम जा रहा हूँ कि बॉडी की बैंड बजाने जा रहा हूँ, ऐसा ही लगेगा। लेकिन एक लेवल तक करने के बाद वो आता है ना इफेक्ट यार, तो थोड़ा पेशेंस भी रखना पड़ता है। डोंट एक्सपेक्ट कि तुरंत तू हीरो बन जाएगा। इसे स्टार्टिंग में पाँच पाँच घंटे की नींद करके थोड़ा तकलीफ वाला पीरियड होगा, दस पंद्रह दिन में ऐसा रूटीन सेट होएगा ना, फिर तो बाद में सुबह से लेकर रात तक नॉन स्टॉप पढ़ रहे पढ़ रहे पढ़ रहे, कुछ पता ही नहीं चल रहा। और ऐसा होता है, मैंने किया है ना, मैं ऐसी बातें थोड़ी करूँ जो मैंने कभी की नहीं है। मैं भी वही लाइन का हूँ जो लाइन में तुम लोग हो, तो मैंने किया है, लोगों को करते हुए देखा है। It is possible, okay. तो थोड़ी लिमिट्स बढ़ाओ और एक ही फॉर्मूला बार बार, एक जिंदा रहने को मुझे क्या चाहिए, थोड़ी नींद, थोड़ा खाना, बाकी पूरा टाइम पढ़ाई करने का, बस कुछ नहीं होता। थोड़े टाइम के लिए तुम लोग ऐसा गंदा शेड्यूल से गुजरोगे ना, कुछ नहीं होगा, रिजल्ट ही आएगा। और रिजल्ट आ गया ना, अलग ही जन्नत मिलेगी। तो सच्ची बता रहा हूँ, मैं तो जब था ना, मेरा तो है ना सीए बन के बाहर निकला था, भूख लगनी बंद हो गई थी। क्यों? खाना पीना सब त्याग देता था, खाता था सर्वाइवल के लिए, लेकिन क्या है शौक से नहीं खाता, मेरी को भूख मिट गई थी। सीए बनने के बाद मैं डॉक्टरों के पास जाता था, क्यों? भूख लगने की दवाई दो, भूख मर गई मेरी। लेकिन ठीक है, टेम्पररी फेज था, बाद में नॉर्मल हो गई। तो थोड़ा तो तुमको कुछ पाने के लिए खोना पड़ेगा ना, और अपना खोना क्या सुख चैन को खोना पड़ेगा। ओके, और थोड़ी क्या है, ये मैं कितना भी बोलूँ ना, अंदर तेरे अंदर विलिंगनेस नहीं तो नहीं होगा। जैसे कितने मेरे कितने एग्जाम्पल ऐसे जितने बच्चे लोग ने ठान लिया सर मेरे को ये टाइम देना ही नहीं है, मेरा प्रिपरेशन काम है, मैं नवंबर में दूंगा। अब उसके माइंड में आ गया ना, उसका माइंड नहीं बदल सकता। वो बोलते हैं ना, where there is a will there is a way. Yes, इधर जिसके पास विल है ना, तो मेरे motivation से उसको रास्ता भी मिलेगा। लेकिन अगर किसी के अंदर विलिंगनेस ही नहीं है तो मैं उसको कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। अगर मेरे बोलने से दुनिया बदलती तो, तो मैं वही काम चालू करता, साधु बाबा बन जाता, आ जाओ सब लोग मेरे से बात करो, जिंदगी बदल लो। ऐसा तो नहीं होता ना। मेरे सुनने के बाद क्या है, कोई कोई लोग का भला होता है, कोई कोई लोग का नहीं होता। But it all depends upon your willingness. If you will, अगर तुम चाहते हो और अगर तुम मेरे को पॉजिटिव ले रहे हो तो डेफिनेटली रास्ता निकलेगा। बट वो विलिंगनेस, जैसे मेरे एग्जाम्पल ने बताया ना, CA inter कैसे कट टू कट टाइम में पास, मेरे अंदर विलिंगनेस था कि मुझे करना ही है, वो अंदर आना चाहिए। और वही किसी के अंदर नहीं है ना, तो दुनिया का कोई motivation उसको मदद नहीं कर पाएगा। वो अंदर चाहिए और करना ही है ना। Life is not CA, life is after CA. Life ही CA बना दिया, मई नवंबर, मई नवंबर, मई नवंबर। अरे CA खत्म होने लाइफ चालू होते, खत्म करो इसको यार और पढ़ लो पूरे टाइम। और सी, मेरा तो एक ही फॉर्मूला है, जैसे आज सुबह से लेकर रात तक पढ़ रहा हूँ ना, बहुत थकान हो जाती है ना, बहुत तकलीफ होती है, नहीं यार मुझसे नहीं पढ़ा यार, ये हो रहा है वो हो रहा है। वो टाइम अपने आप को एक ही चीज़ बोलने का, the pain of discipline is less than the pain of regret. ये डायलॉग मेरे को बहुत मदद करता है, मैं खुद फॉलो करता हूँ। क्या था, the pain of discipline is less. जैसे डिसिप्लिन लाइफ पे रहने में ना तकलीफ होती है, पूरा दिन पढ़ो, ये करो, रात को पाँच घंटा सोने का, ये करने का, डिसिप्लिन वाली लाइफ पेनफुल होती है। बट मैंने डायलॉग क्या मारा, the pain of discipline is less than the pain of regret. बाद में जो रिग्रेट वाला पेन है ना, ऐसा किलिंग पेन होता है ना, फ्रस्ट्रेशन आ जाता लाइफ में, और ऐसा फ्रस्ट्रेशन आता है उसका कोई सॉल्यूशन ही नहीं मिलता बहुत बार, तो वो नहीं चाहिए। इससे डिसिप्लिन वाला पेन क्या है, टेम्पररी पेन है, लेकिन बाद में जाके हील होके तो CA बन जाएगा। तो थोड़ा माइंडसेट चेंज करो अपना, ओके। कुछ मत करना एग्जाम तक, सिर्फ पढ़ाई करना है और अपने सर्वाइवल को जो थोड़ा खाना चाहिए शरीर को वो दे दो, और खाना भी एक शॉट में मत खा लो, टुकड़े टुकड़े में थोड़ा खाया, लंच में एक डेढ़ रोटी खा लिया, बस छोड़ दो, भूख लग रही लगने दो, थोड़े टाइम के बाद कुछ और मंचिंग कर लेना, कुछ ड्राई फ्रूट खा लेना, सींग चना कुछ खा लेना, कुछ भी खा लेना, टुकड़े टुकड़े में खाओ, एक साथ खा के बैठ के तो नींद आ जाएगी। लेकिन अपने को मैनेज करना पड़ता मील को ऐसा कि लिमिटेड खाना, ताकि बॉडी में न्यूट्रिशन भी जाना चाहिए और स्लीप भी लिमिटेड चाहिए, ओके। रात को चार पाँच घंटा सोने का, दिन में क्या करना चाहिए, दस पंद्रह मिनट के लेट के मत सो, बैठे बैठे डीप ब्रीदिंग करो। डीप ब्रीदिंग मतलब ब्रीथ करते ही इनहेल एक्सहेल स्लोली करते ना, उसमें अपना माइंड हील हो जाता है, फिर एनर्जी आती है, ओके। और ज़्यादा एग्जॉस्ट हो जाते हैं तो रीस्टार्ट करो। जैसे अपना कंप्यूटर हैंग होता है, क्या करते हैं, कंट्रोल और डिलीट मारते हैं ना, तो जो कंप्यूटर हैंग भी हो गया मस्त फास्ट चलने लगता है, वैसे अपने भी हैंग हो जाते हैं। सुबह से लेकर शाम तक पढ़ रहा हूँ पढ़ रहा हूँ, पूरा बैटरी डाउन हो गया, बस अभी भेजे में नहीं आ रहा है, और भेजे में नहीं आ रहा मतलब हैंग हो गया ना। तो अपने आप को रीस्टार्ट करना पड़ता है। कैसे रीस्टार्ट करें, सोचना है अभी तक मैंने कुछ पढ़ा ही नहीं था, अभी मेरा दिन शुरू हुआ है, जबकि शाम है, हाँ, शाम तक तो तू इतना पढ़ के ना पूरा टूट चुका है, टूट के राख हो चुका है, लेकिन फिर भी शाम को है ना अपने आप को समझा कि नहीं अभी दिन उगा है, अभी मैंने पढ़ाई चालू किया है, अभी मैंने चालू किया, अभी तो कुछ पढ़ा ही नहीं, अभी तो स्टार्ट किया, रीस्टार्ट मारो, फर्क पड़ता है। अब कोई बोले सर ऐसा थोड़ी कुछ होता होगा, ये किसके लिए काम नहीं करेगा, जिसके अंदर चोरी है ना पढ़ाई की, वो नहीं कर पाएगा। वो तो बोले नहीं नहीं बहुत है, कोई रीस्टार्ट वीस्टार्ट नहीं होता है, उसको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जो पढ़ना चाह रहा है, पढ़ नहीं पा रहा है, उसको ये फॉर्मूला काम करेगा। कौन सा? Delete and restart. मैं तो पढ़ना चाहता था तो मेरे को ये फॉर्मूला काम भी आता था, ठीक है, अपने आप को रीस्टार्ट करके ऐसे नहीं कि पूरी नाइट मार लेता था, बट क्या है जिधर मैं पढ़ाई छोड़ने वाला था एटलीस्ट एक दो घंटा तो खींच लिया, ये फर्क पड़ता है। तो थोड़ा लिमिट्स बढ़ाना पड़ेगा।